हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले उस टॉपिक के बारे में जिससे रिलेटेड काफ़ी रिक्वेस्ट कमेंट सेक्शन में आज के दिन देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। मतलब मार्केट की बात करें, अच्छी खासी गिरावट तो देखने को यहाँ पे मिल गई। इलेक्शन के जो रिजल्ट्स थे वो हम सभी लोगों ने देख ही लिए हैं। अभी भी काउंटिंग यहाँ पे जारी है, अगर आप चेक भी करोगे तो आपको नज़र यहाँ पे आ ही जाएगा। कुछ वैसा ही सिनेरियो देखने को यहाँ पे मिल रहा है जो एक्सपेक्ट किया गया था कि बीजेपी यहाँ पे 240 की सीट के साथ हम लोग को जीतते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। बट येस, मेजॉरिटी जो दो सौ बहत्तर की थी उसके करीब फिलहाल तो वो जाते हुए देखने को यहाँ पे नहीं पड़ रहे हैं। मतलब हम कह सकते हैं चार के बाद पाँच छः सात, मतलब बत्तीस सीटें कम उनको हम लोगों को शॉर्ट पड़ते हुए देखने को मिल रहे हैं। मतलब अगर उनको सरकार स्थापित करनी है तो बाकी उनके जो मित्र दल है उनके साथ ही उनको यहाँ पे आगे जाना पड़ेगा। एंड इस चीज़ के चलते काफ़ी सारे हम लोग को प्लस माइनस वाली चीज़ें भविष्य में देखने को यहाँ पे मिल सकती है। सो डेफिनेटली इन चीज़ों के चलते हम लोग को काफ़ी ज़्यादा रिएक्शन फिलहाल तो बाज़ार में देखने को यहाँ पे मिल चुका है। बट सबसे ज़्यादा अगर किसी चीज़ की चर्चा हुई है तो वो कौन से स्टॉक्स की हो रही है? यस, सरकारी कंपनियां। क्योंकि सरकारी कंपनीज की अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों, एकदम रॉकेट हम लोगों को वो बनते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुके थे। एंड वो तो इलेक्शन से रिलेटेड डायरेक्ट लिंक थे, ठीक है। आप सभी लोगों को याद होगा कि इलेक्शन के पहले जब भी हम लोग वीडियोस जितने भी कवर करते थे, कोई भी सरकारी कंपनी अगर आती थी या फिर कोई प्राइवेट कंपनी भी आती थी, बट अगर वो सरकार के साथ डायरेक्टली और इनडायरेक्टली अगर ज़्यादा लिंक होती थी तो मैं हमेशा आप लोगों को वो अलर्ट वाला साइन दिखाता था कि भाई ये वाला पॉइंट याद रखना कि इलेक्शन का माहौल है, ठीक है, कुछ भी यहाँ पे हो सकता है। बिकॉज जिस प्रकार के नंबर्स आएंगे, रिजल्ट आएंगे, उस हिसाब से वो कंपनियां हम लोग को आगे बढ़ेंगी या फिर पीछे आएंगी वो देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। बिकॉज ये कंपनियां जितने भी सरकारी कंपनी है, ये कोई ख़राब नहीं है, बट इनका जो रिमोट कंट्रोल है ये कंप्लीटली सरकार के पास होता है। आप इनको ऑर्डर दो तो ये कंपनी अच्छा काम करेगी, अगर आप इनको ऑर्डर्स ही नहीं दोगे तो कंपनी की, मतलब ऑर्डर्स नहीं दोगे तो कंपनी कमाई कैसे करेगी? एक नॉमिनल कमाई होगी तो कंपनी का रेवेन्यू कैसे बढ़ेगा? रेवेन्यू नहीं बढ़ेगा तो प्रॉफिट नहीं बढ़ेगा, अर्निंग्स नहीं होगी, ग्रोथ नहीं होगी तो शेयर नीचे ही आएंगे। सो ये पूरा समीकरण हम लोग को ऑलरेडी यहाँ पे पता था। सो सरकारी कंपनीज के ऊपर खास हम लोग को आज के दिन फोकस देखने को यहाँ पे मिल गया, जहाँ पे आप देख सकते हो। एंड उसी से रिलेटेड काफ़ी सवाल भी यहाँ पे पूछे गए थे। अभी अगर हम लोग बात करें railway stocks, तो railway stocks भी आप देख सकते हो एकदम दनादन टूटते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुके हैं। बीस परसेंट कंटेनर बीस परसेंट, इरकॉन सत्रह percent, I R C T C तेरह परसेंट, जितने भी कंपनी I R F C की बात करें बारह, साढ़े बारह परसेंट, are V N L तेरह परसेंट, पंद्रह परसेंट, चौदह परसेंट, सत्रह परसेंट, उन्नीस परसेंट, एकदम ज़ोरदार गिरावट हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। क्योंकि ये डायरेक्टली ये government लिंक ही कंपनी आप सभी लोगों को पता है, इनके प्रमोटर ही government है, ठीक है। देन उसी के साथ साथ Defense वाली कंपनियां ये भी रडार पे थी। एंड Defense वाली कंपनियां भी आप देख सकते हो पूरी तरीके से लाल निशान तो आज के दिन पूरे बाजार में ही छाया हुआ था। बट Defense वाली कंपनीज भी अगर हम लोग बात करें, इनका भी पूरा जो चार्ट पैटर्न यहाँ पे बदला हुआ था वो सरकार का रुख जो बदल गया था, इसी चीज़ के चलते इन कंपनीज में हम लोग को तेज़ी देखने को यहाँ पे मिल रही थी। एंड ऐसी भी तेज़ी नहीं थी कि कोई ख़राब बातें करके, कंपनीज के नंबर्स भी हम लोग को अच्छे देखने को मिले थे, बट वो तेज़ी कंटिन्यू रहने के लिए क्या चाहिए, इनको लगातार वो कॉन्ट्रैक्ट भी कंटिन्यू यहाँ पे मिलने चाहिए, ठीक है। तो अभी मिलेंगे नहीं मिलेंगे वो तो बात की बात है, बट उसी के ऊपर हम लोग थोड़ी देर बाद आ जाएंगे। बट फिलहाल का तो आप रिएक्शन यहाँ पे देख सकते हो, काफ़ी ब्रूटल रिएक्शन हम लोग को Defence stocks में भी देखने को यहाँ पे मिल चुका है। Then banks की बात करेंगे तो सरकारी बैंक्स भी आप देख सकते हो एकदम ज़ोरदार तरीके से हम लोग को गिरते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुके हैं। सो ओवरऑल अगर हम लोग बेसिक कंक्लूजन की अगर हम लोग बात करें, जितने भी हम लोग को ये सरकारी PSU stocks देखने को यहाँ पे मिले हैं उनमें सबसे ज़्यादा गिरावट हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल चुके हैं, because कौन सी government आएगी नहीं आएगी, क्या स्टेबल government आएगी या नहीं आएगी, इसी चीज़ के चलते हम लोग को रिएक्शन देखने को यहाँ पे मिलने वाला था, because in companies की पॉलिसी अभी सरकार के चलते हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाती है और इसी चीज़ के चलते रिएक्शन भी बाजार में हम लोग को स्पष्ट तरीके से फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिल रहा है। तो अभी जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स अभी मैं आपके सामने रखने वाला हूँ, आप जरूर इसको स्टडी कर सकते हो, कोई भी चीज़ रिकमेंडेशन होती नहीं है। एंड आपको पता ही है भाई शेयर मार्केट की बात हो रही है तो मेहनत का काम करना पड़ेगा। जो लोग शॉर्टकट ढूंढने आ जाते हैं उनको तो भगवान ही बचाए। अभी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, अलग अलग सिनेरियोज हम लोग को अभी देखने पड़ेंगे, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि अभी तक के जो सिनेरियो है उसमें तो यही पता चल रहा है कि देखो भाई एनडीए की ही सरकार तीसरी बार हम लोग को बनते हुए देखने को मिल रही है। हाँ, बट इसमें डिफरेंस क्या है कि हाँ बीजेपी की मेजोरिटी हम लोग को देखने को नहीं मिल रही है, सो ये मुद्दा है। बट फिर भी एनडीए की ही सरकार करंट सिनेरियो के हिसाब से तो बनते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो अभी ये देखने वाली बात होगी कि आने वाले अभी जो आगे के जो दिन है उसमें चेक करना पड़ेगा कि क्या भाई वाकई में एनडीए की सरकार यहाँ पे बन रही कि नहीं। ऐसा क्यों मैं बोल रहा हूँ, क्योंकि आपको भी पता है यहाँ पे कि बीजेपी के पास 240 के आसपास सीट है, बट बाकी उनको मित्र दलों के और से यहाँ पे सीट्स यहाँ पे लेने पड़ेंगे। एंड खास करके उनमें कुछ हम लोग को ऐसे सर पावरफुल पार्टीज यहाँ पे देखने को मिल रहे, व्यक्ति देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं, ठीक है, जहाँ पे हम कह सकते हैं कि उनका जो बैकग्राउंड है या फिर इतिहास की अगर हम लोग बात करें, ठीक है, अगर आप स्टडी करोगे तो आपको एक अलर्ट बाय डिफॉल्ट देखने को मिल जाता है। मतलब या ऑब्वियसली यहाँ पे बात हो रही है दोस्तों नीतीश कुमार जी की। सो नीतीश कुमार जी की अगर मैं बात करूंगा तो आप सभी लोगों को पता ही है, हर किसी के पार्टी में वो हम लोग को मतलब अलायंस करते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुके हैं। जितने भी अगर आप चेक करोगे हर जगह पे वो जाते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। एंड उन्हीं से रिलेटेड हम लोग को मार्केट में सबसे ज़्यादा चर्चाएं भी होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है कि अभी आगे क्या होगा करके, ठीक है। क्योंकि अगर देखा गया तो सामने वाले जो इंडिया अलायंस वाले भी है वो भी उनको ज़बरदस्त तरीके से यहाँ पे ऑफर्स यहाँ पे दे सकते हैं, वो तो सीधा प्राइम मिनिस्टर के पोस्ट का भी उनको ऑफर यहाँ पे दे सकते हैं, ठीक है। इस प्रकार की चीज़ें भी हम लोग को सोर्सेज के जरिए फिलहाल तो बाजार में देखने को यहाँ पे मिल रही है, ठीक है। तो अभी आगे क्या होगा वही एक सबसे बड़ा क्वेश्चन मार्क हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो फिलहाल के करंट सिनेरियो के हिसाब से अगर हम लोग बात करें तो वो अगर हम लोगों को एनडीए की सरकार अगर बनती हुई देखने को यहाँ पे मिल गई, ठीक है, अगर वापस यहाँ पे एनडीए की सरकार बनती है, वापस अगर प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी शपथ अगर ले लेते हैं तो डेफिनेटली हम लोगों को जो PSU stocks अभी गिरे हुए थे वो स्टेबल होते होते वापस रिकवर भी करते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकते हैं। तो ये एक पहला सिनेरियो हम लोग को देखने को मिल रहा है। बट याद रखना दोस्तों, इसके ऊपर फोकस रखना पड़ेगा। जितनी चीज़ें हम लोग को आसान लगती है उतनी ईजी है नहीं, क्योंकि सामने वाले भी ज़रूर कोशिश यहाँ पे करेंगे कुछ ना कुछ गड़बड़ करने से रिलेटेड। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों, सेकंड सिनेरियो क्या हो सकता है कि ऑब्वियसली इंडिया अलायंस वाले भी अपनी सरकार बनाने से रिलेटेड कोशिश तो यहाँ पे ज़रूर करेंगे, ठीक है। बट हाँ, उनके लिए जो गैप है वो काफ़ी बड़ा हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। बट येस, कुछ ना कुछ वो जुगाड़ भी यहाँ पे करवा सकते हैं, इस प्रकार के स्कोप उनके पास भी अवेलेबल है, वो हम लोगों को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एंड अगर ऐसा हुआ तो फिर पूरे मार्केट के लिए एंड खास करके सरकारी कंपनीज के लिए तो बहुत ही बड़ा टर्न ऑयल हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल सकता है, क्योंकि पूरी फिर वह सरकार ही बदलने जैसी बातें हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाएगी। चांसेस तो कम है, बट जस्ट मैं आप लोगों को एक सिनेरियो यहाँ पे बता रहा हूँ। सो अगर आप psu stocks में जाने का विचार कर रहे हो तो ये सारे पॉइंट्स आप लोगों को अच्छी तरीके से पता होने चाहिए। देन अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो व्हाट नेक्स्ट सेक्शन में एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट कौन सा, कि बजट, ठीक है। तो आने वाला बजट भी एक काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल यहाँ पे प्ले करने वाला है, क्योंकि अगर इन कंपनीज की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों, इनके लिए सबसे बड़ा ऑक्सीजन क्या रहता है कि बजट, कि आप उनको पैसे कितने दे रहे हो, ठीक है। ऐसी बात नहीं है कि एनडीए की सरकार बन गई मतलब सब कुछ ठीक, आप उस उनको अलोकेशन भी उस लेवल पे ही देना आना चाहिए जितना आप पहले यहाँ पे दे रहे थे। पहले अगर किसी को मान लो सौ रुपये आप देते थे एंड अगर आप बाद में उसको अस्सी रुपये अगर कर दोगे तो ऑटोमेटिकली हम लोग को पता चलेगा कि आने वाले समय में क्या होने वाला है, डेफिनेटली उन कंपनीज को कम ही कॉन्ट्रैक्ट मिलने वाले हैं, तो ऑटोमेटिकली शेयर्स हम लोग को कॉन्ट्रैक्ट होते हुए देखने को मिल जाएंगे। सो ये सारी चीज़ों के ऊपर आप लोगों को फोकस रखना पड़ेगा कि कौन सरकार, मतलब कौन सी सरकार यहाँ पे बन रही है, कौन यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर बन रहा है, एंड उसी के साथ साथ हर एक डिपार्टमेंट रहता है, कौन सा वाला जो अभी हम लोगों ने देखा, जैसे कि अगर हम लोग Railway की बात करें, Defense की बात करें, ठीक है, हर एक के मिनिस्टर रहते हैं कि नहीं, ठीक है। Power मिनिस्टर की अगर हम लोग बात करें तो उधर भी देखना पड़ेगा कि क्या वही व्यक्ति कंटिन्यू कर रहा है या फिर कोई दूसरी व्यक्ति आ रहा है। ये सारी चीज़ें फोकस में रखनी पड़ती है भाई, तब जाके आप डिसीजन ले पाओगे कि एग्जैक्टली प्रॉपरली क्या करना है करके, ठीक है। क्या यहाँ पे अश्विनी वैष्णव जी ही वापस यहाँ पे कंटिन्यू करेंगे या नहीं, राजनाथ सिंह जी Defence मिनिस्टर थे, क्या वो वापस यहाँ पे कंटिन्यू करेंगे या नहीं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे देखनी पड़ेंगी। फाइनेंस मिनिस्ट्री की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो निर्मला सीतारमन जी वापस कंटिन्यू करेंगे या नहीं, ठीक है, क्योंकि उन्हीं के स्टेटमेंट के चलते हम लोग को ये सारी चीज़ें देखने को मिलती है। जैसे कि रिसेंटली एग्जांपल ले लो, राजनाथ सिंह जी ने कहा था कि हमें क्या चाहिए, यस, तीसरा एयरक्राफ्ट कैरियर अभी मिलेगा और चाइना को टैकल करने के लिए और पाँच से छः एयरक्राफ्ट कैरियर इंडिया यहाँ पे भविष्य में क्या कर सकता है, डेवलप करने से रिलेटेड इंडियन कंपनीज का ऑर्डर यहाँ पे दे सकता है करके। सो ऑब्वियसली ये सारी बातें राजनाथ सिंह जी की ओर से हम लोग को देखने को मिली थी। तो क्या वो वापस Defence मिनिस्टर बनेंगे या नहीं बनेंगे, ये सारी चीज़ों के ऊपर फोकस यहाँ पे रखना पड़ेगा एंड उस हिसाब से हम लोगों को वो सेक्टर एंड वो स्टॉक्स रिएक्ट करते हुए देखने को मिलेंगे, तो उसके ऊपर आप लोगों का अच्छा खासा फोकस यहाँ पे रहना चाहिए। इसलिए मैंने हमेशा आप लोगों को ये बात बताई थी कि जो इलेक्शन वाला जो पीरियड यहाँ पे रहता है उसमें सरकारी कंपनियाँ खास करके आप लोगों के रडार के ऊपर यहाँ पे रहनी चाहिए। हाँ, अगर मेजॉरिटी में, एब्सोल्यूट मेजॉरिटी में, मतलब 2019 में जैसे बीजेपी जीती थी कि 300 के पार वो खुद अकेले ही चले गए थे, ठीक है, तो उनको कोई मतलब बोलते हैं ना कि जो उनके बाकी मित्र दल जो थे उनके साथ मतलब कोई प्रेशर नहीं था।
ठीक है, तो वो बिंदास अपना डिसीजन यहाँ पे ले सकते थे, जो पॉलिसियाँ लेना चाहते थे वो ले सकते थे, कोई उनके अगेंस्ट वोट करे कोई फर्क नहीं पड़ता था। 300 प्लस सीटें उनके पास थी तो आराम से कोई भी कानून पास होता था, कोई भी बिल पास होता था। बट अभी की अगर हम लोग बात करें तो यस, इतना ईजी तो उनके लिए होने वाला है नहीं। 240 ही वोट उनके पास देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं करंट सिनेरियो के हिसाब से। बाकी चीज़ों के लिए उनको मित्र दलों के साथ यहाँ पे चलना पड़ेगा। सो आगे कोई भी अगर पॉलिसी यहाँ पे लानी है, कोई भी अगर चीज़ें यहाँ पे करनी है, तो डेफिनेटली वो कष्ट उनको ज़रूर यहाँ पे उठाना पड़ सकता है। मतलब ओवरऑल कंक्लूजन क्या है दोस्तों कि ये जो सरकारी कंपनीज है, यस, उनमें हम लोग को एक अच्छी खासी अनसर्टेनिटी भविष्य में जरूर देखने को यहाँ पे मिलने वाली है। बहुत सारे इफ एंड बट्स देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। सबसे पहले इफ एंड बट यही है कि कौन सरकार यहाँ पे बना रहा है। चांसेस तो 90% हम लोग को एनडीए के ही देखने को मिल रहे हैं, बट फिर भी जिस प्रकार से एग्जिट पोल सरप्राइजेस देखने को मिल चुके हैं तो कोई और ऑप्शन ना हो सके ऐसा हम तो यहाँ पे कह नहीं सकते। हर कोई अपने ओर से पूरी ताकत यहाँ पे लगाएगा, ठीक है। देन उसके साथ सेकेंड इंपॉर्टेंट चीज़ रहेगी बजट, ठीक है। तीसरी अगर मैं बात करूँ तो यस, कौन से मिनिस्टर हम लोग को डिपार्टमेंट हैंडल करते हुए देखने को मिलेंगे, ये भी चीज़ें यहाँ पे देखनी है। एंड इन चीज़ों को कॉन्स्टेंटली मॉनिटर यहाँ पे करना है। और जिस प्रकार से हम लोग को यहाँ पे सरकार बनते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है, एब्सोल्यूट मेजोरिटी किसी एक पार्टी को यहाँ पे नहीं मिली है, ठीक है। जैसे मैंने कहा कि सिंगल लार्जेस्ट पार्टी तो बीजेपी देखने को यहाँ पे मिल रही है, बट वो भी 240 के आसपास ही है, तो एब्सोल्युटली मेजोरिटी यहाँ पे नहीं है। तो बार बार ये फोकस रखना पड़ेगा कि कोई पॉलिटिकली चीज़ें इधर से उधर तो नहीं हो रही है, कि कोई सरकार गिराने की कोशिश तो नहीं कर रहा है। तो ये चीज़ें भी मतलब बोलते हैं ना, एक वो लटकती हुई तलवार देखने को यहाँ पे मिलेगी, ठीक है। अभी इसके पहले 2019 से लेके 24 तक एकदम रिलैक्स माहौल चल रहा था, क्योंकि कि हर किसी को पता है भाई 300 प्लस बीजेपी अकेला यहाँ पे आया था, कुछ भी हो जाए कोई चिंता की बात नहीं, कोई अपोजिशन मतलब उन्हीं के मित्र दल भी उनको धमका नहीं सकते, ना डरा सकते कि ये करो वो करो वरना हम सपोर्ट खींच लेंगे, कोई चिंता की बात ही नहीं थी। बट अभी के सिनेरियो की अगर हम लोग बात करें तो यस, आने वाले नेक्स्ट पाँच साल की जर्नी इतनी सिंपल नहीं होगी जितनी कि हम लोगों ने इसके पहले की यहाँ पे देखी हुई थी। मतलब पहले कैसे हुआ करता था 2019 के बाद की बात, बिंदास पैसा लोग लगाकर यहाँ पे बैठे हुए थे, पता ही है भाई, जो पॉलिसी लाना है फटाफट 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 वो यहाँ पे लाते थे, ठीक है, आराम से बिल यहाँ पे पास होता था, ठीक है। बट अभी के सिनेरियो की अगर हम लोग बात करें तो यस, डेफिनेटली काफ़ी सारे हर्डल्स उनको यहाँ पे फेस करने पड़ेंगे। तो अगर आप सरकारी कंपनीज में जाने का विचार यहाँ पे कर रहे हो तो ये वाला मुद्दा आप लोगों को जरूर फोकस में यहाँ पे रखना चाहिए। कौन से ये चार पॉइंट जो मैंने आप लोगों को बताए हैं, ये वाले पॉइंट आपको पता यहाँ पे होने चाहिए। सो आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो चाहो तो आप इसको लाइक एंड शेयर कर सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।